Hello children, how are you all? I hope you all are hale and hearty, you all are fit and fine. My name is Tanya Sharma and I welcome you all to Champs Pro Batch for class 6. और आज हम नया चैप्टर स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है major domains of the earth, और ये ज्योग्राफी का चैप्टर है। इसके तहत हम रिवाइज कर लेंगे सारे कॉन्सेप्ट्स, आपको थोड़े बहुत क्वेश्चन आंसर्स भी कराएंगे जिससे आपको कॉन्सेप्ट क्लैरिटी और अच्छे से हो जाए। तो let's get started with the first part जो हम सुनते हैं अपनी अर्थ के बारे में। जैसे कि हमारी अर्थ है, कितनी beautiful place to live in है। Out of all the planets बोला जाता है, क्या हमेशा यही सत्य है कि एक अर्थ ही ऐसी प्लैनेट है जहाँ पे हवा, पानी, लैंड, लाइफ ही मौजूद है। ऐसा कोई प्लैनेट नहीं है जहाँ पे इतनी सारी चीज़ें अवेलेबल हों। मार्स में चल तो रही है बहुत सारी इन्वेस्टिगेशन, उसके पे रिसर्च चल रही है, बट कोई ठोस चीज़ सामने नहीं आई कि एक्चुअली में क्या वहाँ पे लाइफ पॉसिबल है या नहीं है। बट ये तो सत्य है कि जिस अर्थ में हम रहते हैं वो बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल है और वो एक ऐसी प्लैनेट है जहाँ पे लाइफ, पानी, एयर सब कुछ अवेलेबल है और सब कुछ पॉसिबल भी है। तो इसी के बारे में आज पढ़ने जा रहे हैं कि अर्थ के डोमेन्स क्या होते हैं, ठीक है। तो इसी चैप्टर का नाम है मेजर डोमेन्स ऑफ अर्थ। तो सबसे पहले आपको ये ध्यान रखना है कि जो अर्थ है वो एक ब्लू प्लैनेट है, ठीक है। The earth is the only planet which has life, ठीक है, और इस ये ब्लू प्लैनेट है, ठीक है। और ब्लू प्लैनेट क्या होता है, क्योंकि ऊपर से, क्योंकि यहाँ पे वाटर मौजूद है तो इसलिए ऊपर से सैटेलाइट में ब्लू प्लैनेट दिखता है। उसके अलावा human beings can live here because life sustaining elements of, क्योंकि ह्यूमन बींग्स यहाँ रह सकते हैं क्योंकि यहाँ पे लैंड है, यहाँ पे वाटर है, यहाँ पे एयर है, और इसी चक्कर में हम यहाँ पे रह सकते हैं। और अगर हम इस लैंड, वाटर, एयर को ज्योग्राफिकल टर्म्स दें तो उसको क्या बोला जाता है? अर्थ हैज फोर कंपोनेंट्स और इन कंपोनेंट्स को बोला जाता है लिथोस्फीयर। स्फीयर क्यों बोला जाता है? क्योंकि अर्थ एक गोला है, तो लिथोस्फीयर यानी यहाँ पे लैंड है, इसलिए हम इसको लिथोस्फीयर बोलते हैं। एटमॉस्फेयर because यहाँ पे एयर है, हाइड्रोस्फीयर क्योंकि यहाँ पे वाटर, और बायोस्फीयर यानी कि यहाँ पे एनिमल्स, प्लांट्स और ह्यूमन बींग्स टुगेदर रहते हैं, ठीक है। इसी को ही हम आगे पुट फॉरवर्ड करेंगे इन वेरी डिटेल। सबसे पहले हम बात करेंगे लिथोस्फीयर की, because अर्थ के ऊपर लैंड है और लैंड बहुत इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है सर्वाइवल के लिए। अगर लैंड नहीं होगा तो हम सर्वाइव ही नहीं कर पाएंगे, ना हम रह पाएंगे, ठीक है। हमें रहने के लिए लैंड चाहिए होता है और वो हमें अर्थ प्रोवाइड करता है। तो solid portion of earth is called lithosphere. Solid portion यानी कि जो लैंड वाला पार्ट है, ठीक है, सरफेस है, उसको लिथोस्फीयर बोलते हैं। There are two division of earth surface, ठीक है। Large masses are called continents. अब ये जो है लिथोस्फीयर दो पार्ट्स में डिवाइडेड है। जो लार्ज पार्ट है, लार्ज मासेस, ठीक है, उसको कॉन्टिनेंट्स बोलते हैं। और जो वाटर बॉडीज होती हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं ओशियन बेसिस। उसको क्या बोलते हैं? ओशियन बेसिस। तो यानी कि जो लैंड है और ओशियन कहीं ना कहीं हाइड्रोस्फीयर का पार्ट आ जाता है क्योंकि उसके अंदर वाटर होता है, ठीक है। तो two divisions of earth surface, earth का जो सरफेस है लिथोस्फीयर यानी लैंड वाला एरिया, वो दो में डिवाइड होता है। एक होता है कॉन्टिनेंट्स और दूसरा होता है ओशियंस, ठीक है। द हाईएस्ट माउंटेन पीक बोला जाता है जो माउंट एवरेस्ट है वो 8848 मीटर्स अबव द लेवल है, यानी ये सी लेवल है तो इसका अबव द लेवल जो पाया जाता है पहाड़ वो हाईएस्ट माउंटेन है, उस माउंटेन पीक को बोलते हैं माउंट एवरेस्ट, 8848 मीटर्स अबव द सी लेवल है, ठीक है। और अगर हम कॉन्टिनेंट्स की बात करें तो हमारे पास 7 मेन कॉन्टिनेंट्स हैं। कॉन्टिनेंट्स यानी कि बड़ा बड़ा लैंड मास जिसको हम बोलते हैं large land masses, large masses, ठीक है। तो उसको हम क्या बोल रहे हैं, उसको हम कॉन्टिनेंट्स बोल रहे हैं। तो 7 है, एशिया आता है सबसे पहले, फिर हमारा अफ्रीका आता है, फिर नॉर्थ अमेरिका आता है, साउथ अमेरिका आता है, ऑस्ट्रेलिया आता है, एंटार्क्टिका आता है और यूरोप आता है। तो ये हमारे 7 कॉन्टिनेंट्स बोले जाते हैं, 7 कॉन्टिनेंट्स बोले जाते हैं। और सबसे बड़ा एशिया है और इनमें से सबसे छोटा यूरोप को माना जाता है, ठीक है। एक छोटी सी बात और सीखेंगे, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा था कि हाईएस्ट माउंटेन पीक जो है माउंट एवरेस्ट है वो 8848 लैंड हाई, हाई है सी लेवल से। एक मरियाना ट्रेंच भी है, ठीक है, जो कि डेप्थ है, डीप है। एक को हमने बोला जो लैंड से सी लेवल से हाई है, एक बोल रहे जो सी लेवल से लो है, डीप है, ठीक है। एक को बोल रहे हैं डीप, एक को बोल रहा है हाई। जो हाई है वो माउंट एवरेस्ट है और जो डीप है, डीपेस्ट होल जिसको बोलते हैं, वो मरियाना ट्रेंच है, पैसिफिक ओशन के अंदर पाया जाता है, जो 11,022 मीटर्स डीप है, यानी डेप्थ है, ठीक है। आई होप ये कुछ जनरल नॉलेज के भी सवाल है, ये आपको पता होने चाहिए, ठीक है। एट मरियाना ट्रेंच, इसका नाम क्या है? इसका नाम है मरियाना ट्रेंच, पैसिफिक ओशन में पाया जाता है, ठीक है। इसके अलावा जब हम कॉन्टिनेंट की बात करते हैं, the continent lies in the eastern hemisphere, ठीक है। तो बेसिकली जब हम कॉन्टिनेंट की बात करते हैं, एक ऐसा कॉन्टिनेंट की बात करते हैं जो ईस्टर्न हेमिस्फीयर में पड़ता है, यानी ये हमारी अर्थ है कि नॉर्थ हेमिस्फीयर, सदर्न हेमिस्फीयर, उसके बाद जब हम इसको डिवाइड करते हैं ये पड़ जाता है हमारा western hemisphere, eastern hemisphere. Eastern hemisphere पे एक कॉन्टिनेंट पड़ता है, ठीक है। The tropic of Cancer passes through this continent, और इस कॉन्टिनेंट से पास आउट करता है, और इस कॉन्टिनेंट को हम क्या बोलते हैं, Asia is separated from Europe by the Ural mountains. हम यहाँ पे एशिया कॉन्टिनेंट की बात कर रहे हैं और ये जानने के लिए हम एक मैप देखते हैं।
हम एक मैप देखते हैं, हमारा मैप कहाँ गया? Okay okay, here is our map, ठीक है। हम ईस्टर्न कॉन्टिनेंट की बात करें, हम एशिया की बोल रहे तो एशिया सबसे बड़ा है। एशिया और यूरोप, अगर आप देखोगे ये यूरोप है, ये एशिया, एशिया और यूरोप एक माउंटेन से डिवाइड होते हैं, उनको बोलते हैं यूरल माउंटेन्स, ठीक है। तो ये जो आपको छोटी छोटी लाइंस दिखाई दे रही हैं ये माउंटेन्स हैं, ठीक है। रॉकी माउंटेन्स, एल्पेशियंस, यहाँ पे एंडीज, एल्प्स भी आएगा, यहाँ पे ये एल्प्स यूरोप में, then there is Himalayan, then is Ural mountains. तो ये जो माउंटेन्स हैं ये क्या है बेसिकली, ये माउंटेन्स जो हैं ये सेपरेट कर रहे हैं, यूरल माउंटेन्स यहाँ पे हैं जो एशिया और यूरोप को सेपरेट कर रहे हैं, जो एशिया और यूरोप को सेपरेट कर रहे हैं, ठीक है। The combined land masses, okay, of Europe and Asia are called Eurasia. तो basically Asia separated from Europe by Ural mountains. Asia सबसे बड़ा है, एशिया के बिल्कुल बगल में यूरोप पड़ता है, और एशिया और यूरोप को जो सेपरेट कर रहा है उसको यूरल यूरल माउंटेन्स बोलते हैं। और जब ये कंबाइंड होते हैं, थोड़ा थोड़ा लैंड मास जब कंबाइंड हो रहा है तो उसको बोलते हैं यूरेशिया, यानी यूरोप और एशिया, ठीक है। इसके बाद हमारा आता है यूरोप। जब हम यूरोप की बात करते हैं, यूरोप एशिया से छोटा है, यूरोप एशिया से छोटा है। अगर आप ये वाला पार्ट देखोगे, ठीक है, तो आपको येलो पार्ट बहुत ज्यादा लगेगा क्योंकि वो एशिया है। एशिया के बिल्कुल बगल में क्या है, यूरोप, और यूरोप छोटा पड़ जाता है as compare to Asia. Asia से कंपेयर करेंगे वो छोटा लग जाता है। और the continent lies west to Asia. West to Asia यानी कि है वो ईस्टर्न हेमिस्फेयर में पड़ता, तो वो ईस्टर्न हेमिस्फेयर है, लेकिन एशिया का वेस्टर्न पार्ट है, यानी यहाँ पे एशिया, एशिया का वेस्टर्न पार्ट पे यूरोप पड़ता है। The Arctic Circle passes through it, it is bound by water bodies on three sides, ठीक है। तो यहाँ पे वाटर बॉडी बॉडीज होती हैं थ्री साइड्स पे, यहाँ पे वाटर है, यहाँ पे वाटर है, और इस तरफ पे वाटर पड़ता है। इस तरफ तो एशिया आ जाता है, तो ये तीनों साइड पे वाटर बॉडीज पड़ती है, किसके, यूरोप की, ठीक है। उसके बाद आते हैं Africa. Now Africa is the second largest continent after Asia. Asia के बाद जो सेकेंड लार्जेस्ट है वो होता है अफ्रीका, क्योंकि यूरोप तो हमने बोल दिया कि छोटा है एज कंपेयर टू एशिया, तो यूरोप तो छोटा है, लेकिन जो साउथ अफ्रीका है वो बहुत बड़ा एक रोल प्ले करता है एरिया वाइज, और सेकेंड लार्जेस्ट बोला जाता है। द इक्वेटर और जीरो लैटिट्यूड। इक्वेटर क्या है भाई? इक्वेटर होता है जीरो लैटिट्यूड, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल ये हमारी अर्थ है, तो यहाँ पे जीरो लैटिट्यूड, लैटिट्यूड क्या होती है? लेटी हुई लाइंस, ठीक है। तो जो जीरो लैटिट्यूड है वो रन रन करता है almost through the middle of the continent. तो इस कॉन्टिनेंट के बीच में से ही क्या जाता है हमारा इक्वेटर जाता है। A large part of Africa lies in the northern hemisphere. तो पूरा का पूरा अगर हम देखें लार्ज पार्ट, बहुत ही बड़ा पार्ट जो है वो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में लाई करता है। अगर हम बात करें नॉर्दर्न हेमिस्फीयर की तो नॉर्दर्न हेमिस्फीयर क्या है बेटा, जब हम पूरी अर्थ को डिवाइड करते हैं तो ये हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है। तो ज़्यादा पार्ट अफ्रीका का क्या है, नॉर्दर्न हेमिस्फीयर में करता है, पड़ता है, और ऊपर वाला पार्ट इक्वेटर से ऊपर है, ठीक है। It is only the continent through which Tropic of Cancer, the equator and Tropic of Capricorn pass. ये एक ऐसा इकलौता, ये एक ऐसा इकलौता कॉन्टिनेंट है जहां पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर भी है पास करता है, इक्वेटर भी पास करता है और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न भी पास करता है। चलिए अगर आपको यकीन नहीं हो रहा है तो एक बार हम यहाँ जाते हैं और ये देखते हैं, ये रहा साउथ अफ्रीका, ठीक है, ये साउथ अफ्रीका। तो साउथ अफ्रीका को सबसे हम देखें तो यहाँ पे इक्वेटर है, ठीक है, यहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न है, सॉरी साउथ अफ्रीका में कहाँ गए हम, ये रहा, ये रहा, ये रहा हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, ये हमारा इक्वेटर और ये हमारा ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न। ये सारा पास करता है कहाँ पे, ये सारा पास करता है अफ्रीका एज अ कॉन्टिनेंट पे। ऐसा इकलौता है, सिर्फ एक ही है, ठीक है, सिर्फ एक ही ऐसा कॉन्टिनेंट है जहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, इक्वेटर और कैप्रिकॉर्न, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न तीनों पास करते हैं। इसके अलावा अगर हम बात करें, एक बहुत ज्यादा अफ्रीका के अंदर फेमस डेजर्ट है जिसको बिकॉज ये तीनों लैटिट्यूड्स को पास करता है तो इसमें वैरायटी ऑफ, अ, कह सकते हैं कि क्लाइमेट भी फेस कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे बेसिकली अगर हम देखें तो यहाँ पे डेजर्ट होता है और जो वर्ल्ड्स लार्जेस्ट डेजर्ट है वो अफ्रीका में पाया जाता है जिसको सहारा डेजर्ट बोला जाता है। इसके अलावा अफ्रीका के अंदर एक लॉन्गेस्ट रिवर नाइल भी पास करती है, फ्लो करती है, हम पास नहीं बोलेंगे, यहाँ पे फ्लो करती है, जिसका नाम है रिवर नाइल, और ये अफ्रीका में ही पास होती है, फ्लो होती है, ठीक है। नेक्स्ट आता है नॉर्थ अमेरिका। अब North America is the third largest continent, first is Asia, second is Africa and third is North America, that is towards the north. It is linked to South America by a very strip called Isthmus of Panama. चलिए देखते हैं इथमस ऑफ पनामा से कैसे वो स्ट्रिप, नैरो स्ट्रिप है जिसको बोलते हैं Isthmus of Panama, Isthmus. Okay, so this is North America and this is South America. यहाँ पे इट इज कनेक्टेड, ठीक है, ये कनेक्टेड है किससे, एक आप लैंड मास देख रहे हो, इस लैंड मास से कनेक्ट हो, इस लैंड मास को क्या बोलते हैं, इथमस, ठीक है, इथमस। और इस इथमस का नाम क्या है, पनामा, इथमस ऑफ पनामा।
ठीक है, इथमस ऑफ पनामा से क्या कर रही है वो, उसको ज्वाइन कर रही है। Okay, the continent completely lies in the northern and western hemisphere. Completely वो नॉर्थ वाली साइड पे और वेस्ट वाली साइड है पूरे अर्थ की लोकेशन पर। ठीक है, चलिए नेक्स्ट हम देखते हैं ऑस्ट्रेलिया। तो ऑस्ट्रेलिया सबसे छोटा है। यूरोप अगर छोटा है तो उससे भी छोटा कोई हो सकता है, तो वो कौन है, वो ऑस्ट्रेलिया है। ठीक है, completely lies in the eastern hemisphere. Australia is the smallest continent that lies entirely in the southern hemisphere. Southern मतलब नीचे की तरफ लाई करता है। It is surrounded on all the sides by the ocean and seas. All the side इसके देखो आप ओशियन एंड सीज है, ऑल द साइड पूरे के पूरे ऑस्ट्रेलिया में ओशियन और सीज हैं। ठीक है, next it is called island continent, इसको आइलैंड कॉन्टिनेंट भी बोला जाता है। चलिए एक बार देख लेते हैं आइलैंड कॉन्टिनेंट के बारे में पूरे वर्ल्ड मैप पे। देखो ये देखो ये रहा पूरे वर्ल्ड मैप पे, ये एशिया है, ये पूरा हमारा ऑस्ट्रेलिया है। ऑस्ट्रेलिया से पास होता है कौन सा, ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न ऑस्ट्रेलिया से पास होता है। ये पूरा चैप्टर आप पूरे मैप को देख देख के भी पढ़ सकते हो। ठीक है, चलिए इसके बाद हमने इथमस की बात की थी। इथमस क्या था, ये जो हमने बोला ये इथमस ऑफ पनामा था, जो नॉर्थ अमेरिका और साउथ अमेरिका को वो करता है, लिंक करता है। ठीक है, <clears throat> उसके बाद हमको एक और चीज और पढ़ने की कोशिश करनी चाहिए। ठीक है, आप देखो इथमस क्या होता है। Isthmus is a narrow strip of land joining two land masses. ठीक है, जब हम एक लैंड मास और दूसरे लैंड मास को जोड़ रहे हैं उसको इथमस बोला जाता है। Narrow strip of land join two land, दो लैंड को जो जोड़ रहा है वो इथमस होता है। अब स्ट्रेट क्या होता है? स्ट्रेट वो चीज होती है narrow passage of water connecting two water bodies like seas and oceans. ठीक है, तो उसको स्ट्रेट बोलते हैं। क्या बोलते हैं उसको? Strait. Name the strait between India and Pakistan, उसको बोला जाता है पाक स्ट्रेट। क्या बोलता है? पाक स्ट्रेट। ठीक है, उसको क्या बोला जाता है? पाक स्ट्रेट। ठीक है, a strait is a narrow passage of water connecting two large water bodies. Water bodies को कनेक्ट करने के लिए जो होता है उसको बोलता है स्ट्रेट, और ये पाक स्ट्रेट है। ठीक है, इंडिया और श्रीलंका के बीच में। और जो लैंड मास को जोड़ कर रहा है, ठीक है, वहां पे वाटर नहीं है, लैंड मासेस को ज्वाइन कर रहा है, उसको इथमस बोलते हैं। Isthmus of Panama North America और साउथ अमेरिका के बीच में आता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट आते हैं हम अपने एंटार्क्टिका पे। एंटार्क्टिका एक ओशन तो है, लेकिन एंटार्क्टिका ऐसा ओशन, सॉरी एंटार्क्टिका एक कॉन्टिनेंट तो है, लेकिन एंटार्क्टिका एक ऐसा कॉन्टिनेंट है जहां पे आपको लाइफ बहुत मुश्किल मिलेगी, क्योंकि अगर आप उसको वर्ल्ड मैप पे देखोगे तो वो पोल्स पे है और पोल्स पे रहना बहुत ज़्यादा मुश्किल होता है, ठीक है। तो Antarctica completely lies in the southern hemisphere and is a huge continent, बहुत बड़ा कॉन्टिनेंट है, ठीक है। The south pole lies almost at the centre of the continent. South pole जो है बिल्कुल कॉन्टिनेंट के बीच में पड़ता है। As it is located in the south polar region, polar region में, चाहे वो नॉर्थ पोल हो चाहे वो साउथ पोल, पोल हो, it is permanently covered with thick ice sheets. Ice sheet से वो कवर होता है। There are no permanent human settlement, यहाँ पे परमानेंट सेटलमेंट नहीं होती। हो सकता है कोई लोग जाते हैं वहाँ पे, बट परमानेंटली कोई सेटल होने नहीं जा सकता, ठीक है, क्योंकि ऐसी लाइफ मौजूद नहीं है वहाँ पे। Many countries have research stations in Antarctica. Antarctica पे रिसर्च स्टेशंस हैं। इंडिया के भी रिसर्च स्टेशंस हैं दो, और उनका नाम क्या है? मैत्री एंड दक्षिण गंगोत्री। मैत्री एंड दक्षिण गंगोत्री दो वर्क स्टेशंस हैं वहाँ पे। कहाँ पे? एंटार्क्टिका में, क्योंकि वहाँ पे लाइफ मौजूद नहीं होती। हर किसी कंट्री का है, हमारे कंट्री का जो वर्क स्टेशन है उसको मैत्री और कौन क्या बोला जाता है? दक्षिण गंगोत्री बोला जाता है, ठीक है। इसके अलावा जो नेक्स्ट पार्ट हम पढ़ेंगे वो है हाइड्रोस्फीयर, ठीक है। और हाइड्रोस्फीयर आपको पता ही है क्योंकि अर्थ एक ब्लू प्लैनेट है। हम हाइड्रोस्फीयर और, अ, लिथोस्फीयर ही आज पढ़ने वाले हैं। नेक्स्ट लेक्चर में we will do some question answers, ठीक है, जो आपको पेपर में काम आएंगे। और वो क्वेश्चन आंसर्स से आप, जरूरी नहीं है वो क्वेश्चन आंसर्स हैं, उसमें कुछ ट्रू फॉल्स होंगे जो आपको कॉन्सेप्ट क्लैरिटी में हेल्प करेंगे, ठीक है। तो hydrosphere is related to water, जहाँ पे हम वाटर बॉडीज की बात करते हैं। अगर हम ऊपर से अर्थ को देखें तो वो ब्लू अपीयर करती है, क्योंकि ब्लू अपीयर इसलिए करती है क्योंकि वहाँ पे वाटर है। ऊपर से देखने में वाटर ब्लू कलर का लगता है, तभी हम बोलते हैं आज ब्लू है पानी, पानी क्यों बोलते हैं? क्योंकि कलर हमेशा ब्लू ही होता है, otherwise water is colourless, odourless, shapeless, right? But वो ऊपर से देखने में ब्लू लगता है। More than 71% of the earth is covered with water. Earth almost यानी 70 से 71% वाटर में कवर्ड है। Hydrosphere consist of all forms of water. Hydrosphere के अंदर सारे टाइप ऑफ वाटर भी आ जाते हैं। उसके अंदर वाटर, रिवर्स, लेक्स, ओशियंस और ग्लेशियर्स, यानी कि जो सॉलिड फॉर्म में वाटर आता है ग्लेशियर और आइस शीट्स के फॉर्म में, वो भी इंक्लूड किया जाता है। More than 97% of Earth's surface is found in oceans and is too salty for human use. तो only 1% is fit for drinking, ये आजकल का आंकड़ा सामने आया है। आई होप आपको आज का लेक्चर समझ आया होगा, and this is for the revision purpose. <clears throat> In the next lecture, we'll do the atmosphere and we'll do biosphere and with lots and lots of question answers. I hope you like the lecture. Thank you, my dear students. See you in the next lecture. Bye-bye.